हाई नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है वाफिर से आपके अपनी यूटूब चनल रिवीई हडी पर देज भर में लगातार पेटोल और डीजल के दाम आस्मान चुरे हैं जिसके वज़े से ज्यादा तर कार गरहाक एलेक्ट्रिक कार्स पर स्विश्च कर रहे हैं इलेक्ट्रिक कार से डीजल और पेटोल कार की तुल्ला में जीरो पॉलिसम होता है और आपकी रणिंग कोश्ट 90 परशन तक डिक्रीज हो जाती है आपको बताते चले एलेक्ट्रिक कार खाईदने पर भारत सरकार 20 परशन से लेकर 55 परशन तक का सबसेड़ी देती है अगर और दोस्तों हमारी इस लिस्ट में फिफ्ट नंबर पे है महिंद्रा इवेरीटो एक रोमेनियन इलेक्ट्रिक सेडान कार है इवेरीटो एक फाइट सीटा सेडान कार है यह फर्स टाइम 2016 में लौंग शुई थी और यहां फर्स जनरेशन वारियंट देख रहे हैं इवेरी एंट्री, और टो डो लॉक्स, कोलेसबल इस्टेरिंग कॉलांब, सीड बेल्ट रिमाइंडर, हिल ओल्ड कंट्रोल और डिजिटल इमोबलाजर मिलेंगे महिंद्रा इवेरीटो में थ्री फेस एसी इंडेक्शन मोटर मिलती है जो आती है 18.55 किलो ओर्ट लिथियम आयन वै इसके अंदर आपको सिंगल स्पीड डारेक्ट ड्राइब आटोमेटिक ट्रांस्मिशन मिलता है, 86 किलोमेटर प्रतावर की टॉप स्पीड है महिंद्रा इवेरीटो की, महिंद्रा इवेरीटो का प्राइज स्टाट होता 10 लाग रुपे से और जाती है 10 लाग 50 जा रुपे एक 5 cheater Indian sedan का रहा है, यह फर्स्ट टाइम 2019 में लॉंच हुई थी और यह आप 2021 का 1st generation facelift variant देख रहे हैं, इगोर EB में आपको total 4 variants मिलते हैं, जो कुछीज परकार से है, XE, XM, XZ+, XZ+, DT, इगोर में आपको total 2 colors का option मिलता है, जो कुछीज परकार से है, टील, एक्वा, ब्ल्य और ग्रे, इसके साथ में आपको dual tone में black group का option मिलेगा, टीगोर EB में दो drive modes मिलते हैं, drive और sports, X18 EB K under, income tax benefit मिलता है, electric cars पर, safety kender, 2 airbag, ABS, EBD, corner stability control, front seatbelt reminder, rear door child lock, rear camera, speed depending auto door locks, remote center locking, heel descent assist, और seatbelt, pre-tensioners, load limiters, और crest locking tongue के साथ मिलेगी, टीगोर EB में आपको 316 liter की boot space मिल जाती है, टीगोर EB में जिप्रोन, permanent magnet, synchronous motor के साथ, 26 kilowatt, high energy destiny, lithium ion battery pack मिलता है, ये motor 74 watts power generate करता है, 170 nm torque generate करता है, ये battery 80% चार्ज जाती है, 50A plug से सिर्फ 8 खंटे में, एक बार की full charging पर 306 km तक की range देती है, टीगोर EB, और 120 km per hour की top speed है, टीगोर EB की, टीगोर EB का price start होता है, 11,45,000 रूपीज से, और जाता है, 13,15,000 रूपीज तक, और अब हमारी इस लिस्ट में 3rd number पे है, Tata Tiago EB, Tata Tiago EB एक 5-seater Indian hatchback का रहें, ये first time 2022 में launch होई है, और ये आप first generation variant देख रहे हैं, टोटल 5 variants में आती है Tata Tiago EB, Tiago EB में total 5 colors का option मिलता है, जो कुछ इस प्रकार से है, blue, gray, topical mist, white और midnight pulp, purple color, Tata Tiago EB में 2 drive mods मिलते हैं आपको, city और sports, Global NCAP ने 5 में से 4 star दिये हैं, सेप्टिक लिए Tata Tiago EB को, सेप्टिक अंडर, दो airbag, ABS, EBD, speed dependent volume control, door open and key and reminder, front seatbelt reminder, ITPMS, tire pressure monitoring system, rear door child lock, rear park assist, speed dependent auto door locks, accident में auto battery cutoff, impact sensing auto door unlock, reverse camera और seatbelt, pre tensioners, load limiters और crash locking tongue के साथ मिलेगी, jet connect एप से आप car के 45 plus features अपने स्मार्टफोन से एक्सिस कर सकते हैं, Tiago EB में 24 kWh lithium-ion battery मिलती है, 3 phase permanent magnet synchronous motor के साथ, ये motor 73 horsepower generate करता है, 114 nm torque generate करता है, और एक बार की full charging पर 315 km तकी range मिलती है, आपको Tiago EB में, Tiago EB 15A plug पर 90% charge जाती है, मात्र 6 घंटे में, और वही DC fast charger से 70% charge जाती है, मात्र 57 मिनट में, Tiago EB की price start होती है, 8,50,000 रूपीज से और जाती है 11,80,000 रूपीज तक, और अब हमारी इस लिस्ट में second number पर आती है, महिंद्रा E2O Plus, महिंद्रा E2O Plus एक Indian hatchback electric four-seater car है, ये first time 2001 में launch होई थी और ये आप second generation variant देख रहे हैं, ये महिंद्रा की सबसे छोटी और पहली electric car है, ये automatic transmission में ही आती है, इसके total दो variants आते हैं, पहला P4 और दूसरा है P6, total four colors के option के साथ आती है, महिंद्रा E2O Plus, जो कुछ इस प्रकार से है, blue, red, silver, white, इस car की 70 पैसे per kilometer की running cost है, इस car में चार यातरी आसानी से बैट कर यातरा कर सकते हैं, safety gander, आगे पीछे seat belts, child seat mounting, rear door child lock, reverse parking camera और hill hold assist के साथ impact beam मिलेंगे, इसके अंदर आपको 135 लीटर की boot space में जाती है, महिंद्रा E2O Plus में आपको lithium-ion battery 210 EH capacity के साथ, 16 modules, 48 cells, 11 kilowatt on-board power, 84 kilowatt battery bit और साथ में 3-phase AC induction motor मिलेगी, 25 horsepower मिलेगी, 70 Nm torque generate करेगी, और ये car एक बार की full charging पर 110 km की range देगी, इसके P4 variant कीमत है 8,00,000 रुपए और P6 variant कीमत है 8,70,000 रुपए, 0 to 60 की speed पकड़ेगी मातर 14 seconds में, और अब हमारी इस list में first number पे है, strong motorist के तरफ से R3 EV, दोस्तों ये एक 3 wheeler का रहे हैं, इसके अंदर 3 पहिए दिए गए है, R3 EV एक 2-seater का रहे हैं, इसके अंदर सिर्फ दो लोगों के लिए seating दी गई है, ये single electric engine में automatic transmission के साथ आती है, septic ender, adjustable seats, 3 point seat belts, pre-tensioners और force limiter के साथ आएगी, इसके अंदर 7-inch का touchscreen infotainment system मिलता है जो support करेगा, USB, AUX, radio और FM, इसके अंदर 6 kWh lithium-ion बैटरी मिलती है, 3 kWh BLDC मोटरेक साथ, जो की 20 BHP power generate करता है, 90 Nm torque generate करता है, और एक बार की full charging पर लगभग 120 km तक की range देती है, स्टॉम R3 EV का 550 kg कर्ब वेट है, स्टॉम R3 EV सिंगल वेरियेट में आता है, इसका प्राइज 4,50,000 रूपेज है, R3 EV का प्राइज 4,50,000 रूपेज है, सो गाइज ये थी 5 सबसे सस्ती electric कारें, इसमें से अगर हमें किसी एक कार को चुनना होगा, तो इसमें हम सबसे पहले Tata Tiago EV को चुननेंगे, आपको इसमें से कौन सी कार पसंद आई, हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताएगा दोस्तों, इसे तरी वीडियो देखने लिए मारे साथ जुड़े रही है, और ये वीडियो देखने लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों,